दोस्तों हाला कि हम दोस्तान में रहते हैं तो मैंने सुचा कि चलो एक वीडियो ERP के उपर हिंदी में भी बनाया जाए इसलिए मैं यह वीडियो आप लोगों के साथ सेर करना कर रहा हूं हाला कि मैं एक सप्टा में Microsoft Dynamics AX पर मैं एक टेकनिकल काम करता हूं तो ज्यादतर मेरे वीडियो एक सप्टा पर ही होते हैं जिसका डेटाबेस एसक्यूल में रहता है आधर मैं एसक्यूल या एक सप्टा में वीडियो बनाता हूं तो हमारे हिंदुस्तान ही भाई और कोनो कोनो में रहते हैं लगवाग बहुत लोगों ने एक AX के बारे में सुना होगा लेकिन जानते बहुत कम ही लोग हैं क्योंकि अभी भी मार्केट में कमप्टिशन बहुत है और AX के प्रोफेशनल्स बहुत जादा नहीं है इसलिए अगर आप AX के प्रोफेशनल है तो मार्केट में आपके डिमांड बहुत जादा है आप समझना चाह रहा होंगे कि अखिर AX है क्या यूटूब में या गूगल में आप ERP के बारे में सर्च करते हैं तो AX का नाम बहुत ही जल्दी सर्चिंग में आता है अपने सैप का नाम सुना होगा और एकल का नाम सुना होगा वैसे ही AX भी उसी कंप्रीशन में मार्केट में खड़ा हुआ है यह एक इंटर्प्राइज रिसोर्स प्लानिंग सफ्ट्वेर है जिसको मैक्रोसाफ्ट ने लांच किया था इसक compound इसकर तो इसकी के वह वारे में यह मैं कैसे आया इसके वॉजंस क्या है बील्ड नंबर्स क्या है वह सब تع याते हैं कि हर बिजनष में डेटू डेटूरे रोचिन्स रहता है है कुछ लिंग होती है खिविंग पार्जेज होता है कुछ आइटम मैनुफेक्ट्ट्रिंग बनाया जाते हैं कुछ बाम प्रडक्ट्स होते हैं आपरिसन इतना बड़ा होता है कि उसको कागज पर रिकार्ड आज की जवाने में नहीं किया जा सकता है तो उसी कि उसी रिकार्ड को मेंटेन करने के लिए ERP के जिरुवत पड़ते हैं चाहे आप सहप ERP लो चाहे आप AX ERP लो सभी में Sales, Purchase, Production Order, Project Management, Service Order, Inventory Management, Warehouse Management Advanced Warehouse Management, Role Centers, Payroll Management और Finance Management किया जाता है और इसी topics को लेके लोगों को domain wise knowledge भी गिना जाता है किसी कोई व्यक्ति अगर manufacturing में interest रखता है manufacturing field में interest रखता है तो वो manufacturing consultant बन सकता है कोई accountant है finance background का है तो वो finance consultant बन सकता है किसी को inventory manage करने का inventory के बारे में अच्छा knowledge है item master, bomb, sales purchase cycle यह सब का अगर अच्छी पकड़ है तो वो trade and logistics का professional कि कहा जा सकता है यह सब का combination day to day operations को maintain जिसमें करते हैं उसको ERP कहा जाता है अगर ERP ना हो तो हमें एक बड़े industries में सारे operations को maintenance करने के लिए बहुत high powers, man powers चाहिए जो कि possible नहीं हो सेफ मार्केट में जब आया था तो उसके competition में सायद ही कोई ERP खड़ा था लेकिन सायब का problem यह था कि वो कोशली होने के कारण middle-level की industry उसके effort नहीं कर सकती थी तो कोई Tally में अपना data maintain करता था कोई Oracle में कोई अपना उसी समय उसी year में IBM ने IBM accepta launch किया था वो US और Dennis market के लिए था accepta 1.0 was the first edition you can see screen here आप यहां पे screen देशकते हैं कि accepta 1.0 के पहले आया था और यह mid-size company के लिए ही था Windows NT server पे इसको हम चला सकते थे इसके बाद इसका जो आप डेटाबेस था वो SQL server 6.5 था और एका डेटाबेस था 98 में ही के नॉम्बर में accepta का वर्जन रिलीज हुआ 1.5 था वो Norway, Sweden, Germany, UK Netherlands, Australia, Switzerland, Belgium और European Union के लिए लांच हुआ था support इसका Microsoft SQL 7.0 था और उसमें accepta software brand के रूप में इसको rights मिला हुआ था उसके बाद version 2.0 आया जुलाई 1999 में रिलीज हुआ किया गया इंटर्नली OLAP support भी था इसमे and web development environment भी था 2.5 था 2001 में रिलीज हुआ था October के French and Italian market CRM module with the commerce gateway introduced and product builder all also included in this 2.5 version and then after that accepta 3.0 was released in October 2002 it's supported to 17 countries including Canada India and enterprise portal web-based browser support based in the 3.0 था GL Bank General Laser Bank CRM Account Receiver Account Payable Inventory Management Master Planning Production Cost Adsorption Product Builder Subfloor Control HR Questioner and Project module support था September 3.0 September 3.0 September 3.0 वैसको rename किया गिया गिया Accepta becomes AX Navizen become Nav Greatpans become GP 4.0 उसके बाद Accepta 4.0 आया मास 2006 में release हुआ service management module include हुआ application iOS as a web service windows service CLR CLR interoperability dotnet connector के साथ आया इसमें Unicode का full support था AIF का support था main menu वो concept आया इसमें और active directory का भी authentication इसमें add किया गया यह आप ex4.0 का देख रहे हैं उसके बाद ex4.9 आया जिसको जो काफी पॉपलर हुआ अपने जवाने में जो year 2.8 में launch हुआ था इसको version 5.0 भी कह सकते हैं इसमें भी enterprise बोलता था global address book का concept आया multi-site functionality या expense management आया SSRS reporting भी include हुआ reporting purpose के लिए sharepoint आया x++ support Microsoft SQL best server का concept आया load balancing का concept आया active directory inventory import pijard concept ICM user import कर सकते हैं from active directory code का versioning control आया source code आया role center भी आया जिसमें हम business के reporting देख सकते हैं profit loss top customer profitability analysis budget yes actual उसके बाद जैसा कि हम जानते हैं कि September 2011 में 1812 में आया और 1812 के बाद 1812 के बाद 1812 के जरनी श्रा लंबा चला kube-bii-cube concept आया 1812 में database splitting partitioning improvement over rack ids business logic role center supported power bi support is there and big upgrade project modules यह हम पुरा road map देख सकते हैं यह कितने उसके updates hot fixes आए जो मैं नीचे से उपर आता हूँ अभी या देख से 2.5 के वर्जन आये market pack आया फिर option pack आया फिर 3.0 आया उसके build version आया 3.0 में SP1 आया उसके बाद 4.0 आया उसमें hot fixes आया बहुत सारे इसमें kernel बिल्ड होता है application बिल्ड होता है localization आया फिर एक इसमें 9 आया एक 9 में भी बहुत सारे रू 1 से लेके रू 8 अपडेट आया यह वही उसके अपडेट आता ही गया आया बहुत सारे आया एक 9 में स्टमक्रण का संपडेट आया यह नच्ट कर दीजिएंग आया इसमें तंड इसमें के लू ऑर्टू आया आया थक्डेट आया उसके बाद आट आया आता है इसमें क्डेट आया अ R3 आया, R3 में CU8 से लिए CU13 तक update आया और उसके बाद direct AX7 आया AX7 के बाद, AX7 का issue यह था कि वो cloud-based था, in-house support नहीं था इसलिए Dynamics AX7 के बाद Dynamics 365 आया Dynamics 365 में भी बहुत सारे builds आते ही जा रहे हैं जैसे जैसे इसके builds आते जा रहे हैं यह product market में stable होता जा रहा है मेरे laptop में Dynamics 24 वे स्टाल है तो आप देख सकते हैं कि उसका version अगर आपको पता करना है Dynamics AX का तो आप right-click में जाके about Dynamics करेंगे तो आपको वर्जन पता चल जाएगा अप्लिकेशन को यह देशिस करनल वर्जन देशित अप्लिकेशन वर्जन इतने सारे से module है अपने विगेशन पर नगा कि सारा मॉडूल का नाम देख सकते हैं इस तरीके से मैंने एक समराइज भी में आपको Dynamics AX का वर्जन ERPK से काम करता है क्या है बताने की कोशिस की है अपने तरीके से मुझे उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा आपने काफी कुछ जाना होगा Microsoft Dynamics AX के बारे में अब पता चला हुआ कि क्या-क्या है Microsoft Dynamics AX अगर आपको अच्छा लगा तो आप वीडियो में नीची की साइटे सब्सक्राइब बटन है उसके क्लिक करके ये वीडियो सब्सक्राइब कर सकते हैं तेंक यू बेरी मच एड वीडियो में एड जाशर के जाए है टिफ्स, SQL Database Tips को हम और भी कही सारे वीडियो अपलोड करेंगे जिससे आपको पता चलेगा कि इसमें कुछ सीखना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं तो आप वीडियो के दौरा ओनलाइन ट्रेनिंग ले सकते हैं Thank you very much for watching this video